आप लोग देख सकते हैं हमारे पास है हमारा zerodha kite का एप्लीकेशन। अब आप यहाँ पे देखेंगे, मैं आपको यहाँ पर पूरा इन डिटेल बताऊंगा आप कैसे यहाँ पर शेयर्स को बाय एंड सेल कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये रहा हमारा zerodha kite, आप लोग देख सकते हैं। ये मैं आपको पूरा प्रूफ दिखा देता हूँ कि ये zerodha kite ही आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये zerodha kite. अब चलिए इसको हम लोग ओपन करते हैं। देखेंगे zerodha kite में यहाँ पर मान लीजिए मैं कोई सा भी एक शेयर ले लेता हूँ। देखेंगे मैं zerodha kite में कोई सा भी शेयर ले लेता हूँ। यहाँ पे देखेंगे मैंने यहाँ पर zerodha kite में सेलेक्ट कर लिया है सिप्ला का शेयर। बस नीचे आ रहा है बाय एंड सेल का ऑप्शन। तो अब देखिए यहाँ पे हमको करना क्या है। देखिए अब आपको शेयर सबसे पहले बाय करना है तो आपको बाय के ऊपर टैप करना है। अब आप दोस्तों देखिए जैसे ही शेयर आपको बाय करना है, ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास क्या आ रहा है, हमारा जो प्राइस है उसका क्वांटिटी आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या डालना है, आपको प्राइस डालना है। प्राइस के आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो मार्केट प्राइस है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे है। अब आप यहाँ पे देखेंगे हमको प्रोडक्ट दिखा रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पर सी एन सी का मतलब होता है, देखेंगे यहाँ पे जो सी एन सी है, ये सी एन सी का मतलब होता है आप लोग जो शेयर्स को खरीदेंगे उसको आपको होल्डिंग पर रखना है। मतलब आपने जो शेयर्स को खरीदा है आपको उसी दिन नहीं बेचना है, आप इसको एक महीने, दो महीने, एक साल, दो साल के लिए होल्ड करना चाहते हो। यहाँ पर एम I S का मतलब होता है इंट्राडे ट्रेडिंग, मतलब आपने शेयर को जिस दिन खरीदा है उसी दिन आपको बेचना है। यहाँ पे अब नीचे आप देखेंगे ऑर्डर टाइप आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ ऑर्डर में आप देखेंगे मार्केट आ रहा है, ठीक है। तो ये मार्केट का मतलब होता है तो देखिए मतलब जो मार्केट की करंट प्राइस चल रही है उस प्राइस में आपका जो शेयर है वो परचेस हो जाएगा। हमारे पास क्या रहा है, लिमिट प्राइस आ रहा है। लिमिट प्राइस में यहाँ पर आप डाल सकते हैं कि आपको जो शेयर है उसका प्राइस कितनी किस लिमिट में चाहिए। अब मान लीजिए आप देखेंगे फिलहाल में हमारे पास सेवन नाइन्टी थ्री यहाँ पर पॉइंट एटी फाइव जो शेयर का प्राइस है। अब हम चाहते हैं कि जो शेयर का प्राइस है सेवन नाइन्टी टू पर आए, जब हम इसको परचेस करें तो आप लोग यहाँ पर जो प्राइस है वो डाल सकते हैं सेवन नाइन्टी टू। कि आपको लगता है कि जो शेयर का प्राइस है ये बढ़ेगा, आपका जो प्राइस था उसमें आपने नहीं लिया, तो यहाँ पर मान लीजिए कि आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो आप एस एल पे जाएंगे। अब यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ पे जो शेयर का प्राइस है आपको लगता है कि सेवन नाइन्टी फाइव के ऊपर अब अब जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे जो ट्रिगर प्राइस है इसको सेवन नाइन्टी सेवन कर सकते हैं आप। और यहाँ पे मान लीजिए कि सेवन नाइन्टी फाइव आपने ये प्राइस रखा है, तो इस प्रकार से आप लोग स्टॉप लॉस प्राइस लगा सकते हैं। यहाँ पे मान लीजिए आपको स्टॉप लॉस मार्केट प्राइस लगा, तो आपको स्टॉप लॉस मार्केट प्राइस लगाने के लिए मान लीजिए जो आपका शेयर है ये हम समझते हैं कि सेवन नाइन्टी सिक्स के ऊपर जाएगा, तो आप लोग इस प्रकार से यहाँ पर जो स्टॉप लॉस मार्केट प्राइस है, जैसे ही जो आपका शेयर है वो सेवन नाइन्टी सिक्स के पास जाएगा तो उसके आसपास में जो भी इसका रेट रहेगा वो जो आपका शेयर है वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब ये सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। इसके बाद अब आप लोग यदि नीचे आए तो आप यहाँ पे देखेंगे आपको वैरायटी कौन सी लेनी है। मान लीजिए शेयर्स को बाय करना है, ठीक है, होल्डिंग के लिए, तो आप यहाँ पर रेगुलर ऑर्डर ही रहने दीजिए। और यहाँ पर आप लोग करते हैं तो आप लोग वैलिडिटी डे ही रहने दीजिए, ठीक है। आपको ये सारी चीज़ें कर लेनी है। यहाँ पर आई ओ सी का मतलब होता है मान लीजिए जो शेयर की प्राइस है वो आपकी दी गई लिमिट प्राइस या फिर आपका जो स्टॉप लॉस ऑर्डर है उस प्राइस पर नहीं गई तो जो आपको जो तो आपका जो शेयर एग्जीक्यूट हो तो जाएगा बट वो कैंसिल हो जाएगा जो प्राइस है जिस पर नहीं है तो। बट डे में क्या होता है कि जो वो शेयर है वो दिन भर उतार चढ़ाव में रहेगा, ऊपर नीचे होता रहेगा। तो जैसे ही जो वो प्राइस है वो आपकी दी गई प्राइस को टच करेगी तो आपका शेयर एग्जीक्यूट होकर सक्सेसफुली बाय हो जाएगा। मैं आपको एक क्विक रिकैप बता देता हूँ। सबसे पहले आपको ये बाय कर लेना है, ठीक है। बाय में यहाँ पर आपको अपनी क्वांटिटी डाल देना है, आपको यदि होल्ड करना है शेयर को तो आपको सी एन सी कर देना है, आपको इंट्राडे करना है तो आपको एम I S कर देना है, और यही सारी चीज़ें आपको रहने देना है। अब यहाँ पे मान लीजिए कि आपको जो शेयर का प्राइस है वो देखिए, यहाँ पे मान लीजिए कि आपको लगता है कि शेयर का प्राइस सेवन नाइन्टी टू रुपीज़ जाएगा। तो जैसे ही शेयर का price seven ninety two rupees जाए तो आप लोग यहाँ पर सेवन नाइन्टी टू प्राइस डाल दीजिए। यहाँ पे आपने जैसे ही सेवन नाइन्टी टू प्राइस डाली उसके बाद आप लोग ये लिमिट प्राइस करिए। अब आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं छेड़ना, सिंपली यहाँ पर आप क्वांटिटी डाल दीजिए, आपको कितने शेयर चाहिए। और यहाँ पर आप देखेंगे नीचे क्या आ रहा है, स्वाइप टू बाय, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जो स्वाइप टू बाय का ऑप्शन आता है आप सिंपली इसको स्वाइप करके बाय कर सकते हैं। चलिए गाइस, मुझे इसको बाय नहीं करना तो मैंने ट्यूटोरियल बनाया था, इसको स्वाइप नहीं करता हूँ। तो हम लोग बात करें सेल की, तो आप लोग कैसे zerodha के अंदर अब अपने जो शेयर्स है उसको सेल कर सकते हैं। अब मानिए कि आपको अपना कोई सा भी शेयर सेल करना है, ठीक है, तो आप उस शेयर को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ जाता है सेल का, आप देख सकते हैं ये सेल के ऊपर आपको टैप करना है। अब यहाँ पे भी वही सेम इंटरफेस हमारे सामने आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर N S E B S E आपका जो शेयर है वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का है या फिर बी एस ई का है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का है। मानिए कि आपको यहाँ पर कितनी क्वांटिटी में जो आपका शेयर उसको सेल करना है। अब आप समझिए कि आपको सिर्फ एक शेयर सेल करना है, ठीक है, तो यहाँ पर आप अपनी क्वांटिटी डालिए, यहाँ पर आप अपनी प्राइस डालिए। अब मान लीजिए कि यहाँ पर जो आपका शेयर है वो कैरी वाला था, मतलब कि जो आपका शेयर था वो होल्डिंग में था या फिर इंट्राडे वाला था। यदि जो आपका शेयर है वो आप लोगों ने होल्ड करके रखा है पिछले एक साल, एक महीने, आठ दिन, दस दिन, पंद्रह दिन या फिर एक दिन से ज़्यादा कितने भी दिन से आपने होल्ड करके रखा है, तो आपको सी एन सी करना है। यदि आपका जो शेयर है आपने आज के ही दिन खरीदा है और आपको आज ही बेचना है तो आप एम आई ए सेलेक्ट करिए। मान लीजिए आपने जो आपका शेयर है उसको होल्ड करके रखा था तो आपको सी एन सी करना है। और यहाँ पर अब आपको वही देखिए जो मार्केट प्राइस है, मान लीजिए जो फिलहाल में जो आपका करंट मार्केट प्राइस है आपको उस ही प्राइस के अंदर जो आपका शेयर है उसको बेचना है, तो आप लोग यहाँ पर मार्केट करिए और स्वाइप कर सकते हैं। अब इसके बाद आपको लिमिट डालना है कि आपको लगता है कि जो शेयर का प्राइस है वो यहाँ पर देखिए इससे ऊपर जाएगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आप इस लिमिट प्राइस को लगा सकते हैं। आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, मैंने आपको पहले बताया सेम टू सेम वैसा स्टॉप लॉस काम करेगा। स्टॉप लॉस मार्केट प्राइस लगा सकते हैं। मेन चीज़ है हमारी काम की है मार्केट प्राइस और यहाँ पर लिमिट प्राइस, ये दो चीज़ें मुझे अच्छी लगती है तो मैं खुद भी पर्सनली इनको ही यूज़ करता हूँ। अब यहाँ पे देखिए आप लोग मार्केट और लिमिट प्राइस का ही ज़्यादा यूज़ करिएगा। देखिए आप लोग इसी प्रोसीजर को यूज़ करना है, अपनी क्वांटिटी डालना है, यहाँ पर आपको सी एन सी सिलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको अपना मार्केट या फिर लिमिट प्राइस सेलेक्ट करना है। दोस्तों देखिए यहाँ पर ज़्यादा कुछ तो है नहीं, बस ये वैरायटी है, तो यहाँ पर हमको रेगुलर ऑर्डर करना है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपको डे करना है या फिर आई ओ सी। देखिए डे में आपको ने बताया जो ये प्राइस है वो यदि जो प्राइस है वो दिन भर फ्लक्चुएट होगी, ऊपर नीचे जाएगी, तो जो आपने प्राइस बताई उस प्राइस को ये दिन भर में हिट करता है तो आपका शेयर है वो सेल हो जाएगा। वही आई ओ सी आपने किया तो आई ओ सी में ये होगा कि वो जो शेयर है उसी समय मतलब देखिए जो तत्काल कुछ मिनटों के अंदर जो शेयर है वो इस प्राइस को हिट नहीं करेगा तो जो आपका शेयर सेलिंग है वो कैंसिल हो जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर कहना चाहूँगा आप डे ही करिए और इस प्रकार से आप लोग zerodha kite के अंदर अपने जो शेयर्स हैं उनको बाय एंड सेल कर सकते हैं। होप आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो।